Hello friends, once again welcome back in my YouTube channel. दोस्तों मैं हूं akash pandey और आप देख रहे हैं unique civil and make yourself unique. दोस्तों आप सबने काफी दिन से क्वेरीज पूछी थी कि सर मुझे बाहर जाना है, in the sense foreign country में जाना है, तो Foreign Country में जाने के लिए मैं कौन सा Software सीखूं कि हमारे लिए अच्छा होगा। अब देखो यार, Foreign Country में मैक्सिमम अगर civil engineer कहीं जाना चाहते हैं तो जो आप लोग देखते हो कि गल्फ कंट्रीज में ज़्यादा जाना चाहते हैं, मीन्स दुबई में और जैसे कि अबू धाबी है और ये सब ज़्यादा यहाँ पे लोग कुवैत में जाना चाहते हैं लोग, ऐसे ही कंट्री में जाना चाहते हैं लोग, राइट। तो मेरा जो एक्सपीरियंस है, जो मेरे खुद के स्टूडेंट वहाँ पे काम कर रहे हैं या जो मेरे दोस्त वहाँ पे काम कर रहे हैं, उनसे जो भी मैंने एक्सपीरियंस लिया है उनसे, वो मैं आपको बताता हूँ। तो मेरा एक दोस्त है, वो वहाँ पे इंटीरियर डिज़ाइनिंग में काम करता है। तो इंटीरियर डिज़ाइनिंग में जब काम करता है तो उसने बोला यार यहाँ पे पूरा का पूरा जो काम होता है वो 3ds Max पे हम लोग करते हैं। किस पे करते हैं? 3ds Max पे। इंटीरियर का काम वहाँ पे बहुत ज़्यादा है, आपको पता होना चाहिए वहाँ पे बहुत ज़्यादा उनके पास पैसे हैं, लोग कम है, पैसे ज़्यादा है। तो क्या करते हैं वो अपना डेकोरेट उनको बहुत अच्छा चाहिए होता है, तो मैक्सिमम लोग इंटीरियर करवाना ही करवाना है उनको अपने घर में। और आपको पता है कि एक क्या हुआ तो दूसरे के यहाँ हो ही जाएगा, तीसरे के यहाँ हो ही जाएगा। तो इस तरीके से वहाँ पे वो बोलता है कि 3ds Max पे इतना काम है कि आप करो तो भी थकोगे, क्योंकि वो इंटीरियर करते हैं, उसके बाद उनको थीम भी चेंज करना होता है बाद बाद में, मतलब 5 से 7 साल के बाद वो थीम चेंज करते हैं अपने घर का अलग अलग, फिर आपको जरूरत पड़ती है, तो उनके यहाँ पे काफ़ी ओपनिंग्स रहती है। दूसरा मेरा एक दोस्त है, वो स्ट्रक्चर में काम करता है, तो उसने बताया यहाँ पे स्ट्रक्चर के लिए जो Software यूज होता है वो यूज होता है ETABS। आपको पता होना चाहिए ETABS, क्योंकि वहाँ पे सभी हाई राइज बिल्डिंग्स हैं और हाई राइज बिल्डिंग के लिए ETABS सबसे बेहतरीन Software है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। आपको पता होना चाहिए वर्ल्ड की जो सबसे लार्जेस्ट बिल्डिंग है कौन सी है? Burj Khalifa, 828 metre. So that building is design with the help of ETABS software. ETABS में उसकी डिजाइनिंग हुई है, तो आप समझ सकते हैं कि अब इससे बड़ी कोई बिल्डिंग नहीं है। तो मैक्सिमम लोग क्या करते हैं वहाँ पे ETABS ही यूज करते हैं। तो अगर आप ETABS करके जाते हो तो आपके लिए काफ़ी बेहतरीन वहाँ पे ओपनिंग्स हो सकती है। दोस्तों ETABS और 3ds Max, अभी 3ds Max in the sense if you want to go in interior 3ds Max, if you want to go in structure ETABS। इससे पहले आप AutoCAD जरूर चला के जाना, क्योंकि AutoCAD उनको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि AutoCAD अगर जिसको आता है वो बेसिक ड्राफ्टिंग से अपना काम तो स्टार्ट कर सकता है। एक मेरा स्टूडेंट है समीक त्रिपाठी, अभी वो इंडिया आ गया, गुजरात में है, तो वो वहाँ पे एज अ ड्राफ्टमैन लगा था और काफ़ी अच्छी सैलरी पा रहा था। मीन्स एज अ ड्राफ्टमैन भी उसने काफ़ी अच्छी अर्निंग की है। और वहाँ पे आप ये समझिए कि अगर आप ड्राफ्टमैन हैं तो आराम से ड्राफ्टमैन की जॉब में आप 80 से 90 हज़ार रुपये कमा सकते हैं एज अ फ्रेशर लेवल। और अगर मैं इंटीरियर डिजाइनिंग की बात करूँ तो लगभग 1 लाख रुपए आप आराम से कमा सकते हो। स्ट्रक्चर इंजीनियर 1.5 लाख रुपए तक कमा सकता है वहाँ पे। अब वो डिपेंड करता है उसके पास नॉलेज कितना है उसके हिसाब से। बट ये जानिए कि 80 से 90 हज़ार रुपये मिनिमम, जो यहाँ पे जैसे आप 12,000 कमाते हो तो वहाँ पे 80 से 90 हज़ार रुपये मिनिमम होता ही होता है। खर्च भी वैसे ही होता है, बट मैक्सिमम कंपनियां वहाँ पे एक्सपेंसेस आपको देती हैं। मीन्स आप जो पैसे वगैरह जो वहाँ पे आपको रहने वगैरह का जो खाने होने का व्यवस्था है वो करके देती हैं, तो आपका ज़्यादा खर्च नहीं होता। फिर भी अब यार वहाँ तो खर्च होगा ही ना।
तो वो खर्च होता है, बट ये समझिए कि 1 लाख रुपए आपके कहीं नहीं गए हैं। तीसरी चीज़, अगर आप BIM पे काम करना चाहते हैं, वहाँ पे BIM beam का भी बहुत ज़्यादा काम होने लगा है। और अभी अगर आप BIM पे देखेंगे तो BIM पे सबसे ज़्यादा वो लोग भी रेविट ही यूज कर रहे हैं, क्योंकि रेविट Software बहुत ही बेहतरीन है, इसका कोई अल्टीमेट है ही नहीं कि और कुछ इसके साथ लगाया जाए। तो रेविट के लिए वहाँ पे सबसे अच्छा रेविट है BIM के लिए। तो आप डिसाइड करो कि किस में आपको जाना है। ये समझिए कि अगर आप वहाँ पे एज अ साइट इंजीनियर भी लगते हैं तो आप आराम से 1,20,000 1,40,000 रुपये इंडियन रुपीज़ के अकॉर्डिंग आप अर्न कर सकते हो बहुत ईजिली। और बस ये है कि साइट इंजीनियर पर वहाँ पे थोड़ा सा आपको पता हो टेम्परेचर वहाँ पे बहुत हाई होता है, तो अगर आप डिजाइनिंग में जाते हो तो आपका थोड़ा सा करियर ज़्यादा सॉफ्ट रहेगा, क्योंकि टेम्परेचर 55 और 56 नॉर्मल रहता है, तो आप समझ सकते हैं उस टाइम पे कितना धूप रहती है। और काफ़ी दिन से काफ़ी लोग क्वेरीज पूछ रहे थे, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं उनको बताता हूँ। तो पहले मैंने उन लोगों से बात भी किया था, तो काफ़ी दिन पहले उन्होंने मुझे भी बोला था कि आ जाओ यार इधर, आपने तो डिजाइनिंग के काफ़ी Software सीखे। मैंने भी सोचा था, पर घर वालों ने बोला नहीं अभी यहीं रहो, तो अभी वो भी नेसेसरी था कि मैंने कहा चलो घर पे ही रहेंगे। तो अभी मैं यहीं पे हूँ, बट मुझे भी उन्होंने अपॉर्चुनिटी दी थी। और डेफिनेटली, और कैसे जाएंगे इसके लिए काफ़ी ढेर सारी कंसल्टेंसीज हैं, बट यार थोड़ा सा देख समझ के जाना, क्योंकि बहुत से फ्रॉड भी हैं, आपको ही पता है कुछ लोगों ने धोखा खाया होगा, तो बहुत से फ्रॉड भी हैं। तो जेन्युइन अगर जाना है तो जो वहाँ पे गए हैं उनसे कांटेक्ट करना और उनसे पूछना भाई आप कौन से कंसल्टेंसी से मिले थे और गए थे, तो ज़्यादा बेटर होगा। थोड़ा टाइम लग जाएगा, बट प्लीज़ ऐसे ही किसी धोखेबाज के पीछे मत पड़ना, क्योंकि मैंने सुना है फर्जी वीज़ा बना देंगे, फर्जी सारे काम कर देते हैं आजकल टाइम में, तो फर्जी पासपोर्ट तक बना देते हैं और वहाँ जाके आप फंस जाते हो। तो प्लीज़ ऐसा मत करना, थोड़ा सा सोच समझ के अगर आप जा रहे हो तो जाना। मीन्स आप कंसल्टेंसी उससे बात करो जो बच्चा वहाँ पे है, जो आपका दोस्त वहाँ पे है, कोई ना कोई आपके कलीग में होगा, पता करना होगा, उससे पूछना भाई तुम कैसे गए थे, कौन से कंसल्टेंसी मिले थे, तभी जाना आप, तो ज़्यादा बेटर होगा आपके पास, नहीं तो वहाँ पे जाके आपको प्रॉब्लम हो सकती है। और ये ध्यान रखना कि यार वहाँ पे उनको एक्यूरेसी बहुत पसंद है, तो अगर आप एक्यूरेट नहीं हो किसी भी चीज़ में, या ऑटोकैड हो या 3ds Max या ETABS या फिर रेविट, ये चारों में आपको ऑप्शन है, देख लो चारों में ऑप्शन है, जो अच्छा लगे उसमें बेहतरीन करके जाओ, ठीक है। ऑटोकैड तो आपको करना ही करना है क्योंकि मेन आपका वहाँ पे है, बट और जो तीसरे जो Software है इसमें से जो आप चूज कर रहे हो उसको इतने लेवल पे लेके जाओ। मेरे कई ढेर सारे ऐसे मतलब मेरे एक भाई थे, उनका इंस्टीट्यूट था, तो उनके पास कई ढेर सारे ऐसे लड़के आते थे जो 12th पास थे, बट उन्होंने 3ds Max इतने बेहतरीन तरीके से सीखा है। वो 6 मंथ सीखते थे उनसे, 6 मंथ सीखने के बाद जब वो जाते थे वहाँ पे तो मिनिमम वो 80 से 90 हज़ार रुपये से स्टार्ट करते थे अपना करियर। अब इंडियन अमाउंट में आप देखोगे तो आप सोचोगे यार 80 से 90 कब होगा, राइट। बट वहाँ पे 80 से 90 स्टार्ट हो जाता है और वो लोग 6-6 महीने अच्छे से सीखते थे, क्योंकि 6 महीने में 3ds Max बहुत ज़्यादा सीखा जा सकता है। आप जिसने भी चलाया होगा उसको पता होगा। मैं खुद भी सिखाता हूँ, बट 6 महीने मैं नहीं सिखाता हूँ, मेरा 1 महीने में हो जाता है। किसी को बहुत एक्सपर्ट बनना है तो 2 महीने मतलब मैक्सिमम है, इससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। बट हाँ, वो नॉन टेक्निकल लोग थे इसलिए उनको 6 महीने लगते थे। आप टेक्निकल हो तो आपके लिए क्या होता है कि अब लाइन आपने वहाँ चलाई है ऑटोकैड में, तो आपको मैं यहाँ बताता हूँ, ये देखो है जल्दी जल्दी हो जाता है। दोस्तों अगर ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। मैं आपकी हर एक क्वेरीज को सॉल्व करता हूँ, तो आप हमारा सपोर्ट करिए, जिससे कि हम आगे भी ढेर सारे ऐसी ही ढेर सारी इन्फॉर्मेशन आपके लिए ले के आ सकते हैं। थोड़ा मैं इस समय मेरे पास एडिटिंग का टाइम नहीं मिल पा रहा है, तो बिना एडिट के भी Software आएंगे आपके पास, जो भी मैं लेके आ रहा हूँ बिना एडिट के आएंगे। थोड़ा सपोर्ट करना और अगर अच्छा लगे इसको शेयर करना ज़्यादा लोगों तक, जिससे कि मैं फिर से इसको एडिटिंग वगैरह के लिए बोल सकूँ। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।